Hello friends, welcome back to our YouTube channel. Friends, आज इस वीडियो में मैं आपके सामने एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन लेके आया हूँ। तो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे एक जो कुछ पोस्ट्स हैं। देखिए, ज़्यादातर तो हम आपको पता ही है कि जो वीडियोस वगैरह लाते रहते हैं वो ऑनलाइन अप्लाइंग जो होती है, नोटिफिकेशंस वगैरह जो जॉब्स वगैरह निकलती हैं, jkssb होगी, बैंक्स की होगी या फिर एसएससी होगी, इन पे ज़्यादा हमारा रोल रहता है। तो देखिए, कुछ ये फॉर्म वगैरह लग रहे हैं, जो भी इनके पूरा स्ट्रक्चर मैं बताऊंगा, पूरा पता है मुझे इस चीज़ के बारे में। देखिए, ये जो पोस्ट्स हैं ये कौन कौन सी हैं, मैं बोलूँगा कि जो स्टूडेंट आप टेंथ वाले हैं उनके लिए एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, ट्वेल्थ वाले हैं उनके लिए भी ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, और ग्रेजुएशन वाले हैं, यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम का कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन वाले के लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। अगर आपकी एज इसके अंडर फॉल कर रहेगी तो आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करना, क्योंकि ये जो इसके बारे में बाद में बताता हूँ कि इसका मेरे साथ क्या रिलेशन है, ठीक है। देखिए, जो आप ये देख रहे हो टोटल वैकेंसीज आप यहाँ पे देख लीजिए। अब मेरे जो कैंडिडेट हैं यहाँ पे टेंथ वाले में उनको सिर्फ एक ही रिकमेंड करूँगा कि जो फॉर्म उनको फिल करना है वो आप करिए ट्रेड्समैन का, ठीक है। ट्रेड्समैन यानी कि लेबर का, मजदूर का। देखिए यहाँ पे लेवल वन की जो पे है आपकी पे अठारह हज़ार से लेके अच्छा फिफ्टी सिक्स थाउजेंड के बीच बीच में हो सकती है, हो जाएगी। जनरल कैटेगरी की वैकेंसीज है one thirty four, O B C की है eighty nine, forty nine S C की है, तो वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। आपको एक पोस्ट चाहिए, आपको कुछ नहीं करना है। टेंथ इसकी क्वालिफिकेशन है। अगर आप दसवीं पास हैं या मैट्रिक पास हैं तो देखिए level in seventh pay commission के थ्रू भी आपको पे मिलेगी, तो सोच सकते हो आपकी आपकी इनकम अच्छी खासी हो सकती है इसमें, ठीक है। और इसके बारे में लोकेशन मैं आपको बता दूं, ये फोर्टी वन FAD यानी कि फील्ड अमीशन डिपो होते हैं जो, उनकी रिक्रूटमेंट है ये, ठीक है। उसके बाद जियो एल डी सी यानी कि लोअर डिवीज़न क्लर्क, क्लर्क की भी यहाँ पे कुछ पोस्ट हैं, तो क्लर्क की यहाँ पे जो पोस्ट है वो आप देख सकते हो, जनरल की नाइन है, बाकी ये फाइव थ्री वगैरह वगैरह आप ट्वेंटी देख सकते हो किसकी है। हाँ, टोटल ट्वेंटी वैकेंसीज हैं यहाँ पे, ठीक है। तो एक्स सर्विसमैन के लिए टू हैं, बाकी देख सकते हो आप। उसके बाद मटेरियल असिस्टेंट के लिए ग्रेजुएशन होनी, graduated equivalent and discipline recognised university, बाकी उनका मैनेजमेंट का डिप्लोमा होना चाहिए उनका। बाकी आप देख सकते हो, आप दो फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हो यहाँ पे, आपको कोई डरने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है।
MTS के फॉर्म भी हैं, MTS की 11 वैकेंसीज हैं, ये भी आप अप्लाई कर सकते हो, इसके लिए भी आपको कुछ नहीं करना। Fireman के फॉर्म भी यहाँ पे हैं, तो मैं बोलूँगा कि ऐसी वैकेंसी मुझे FAD के जो फील्ड में होती है ना, वो मुझे फर्स्ट टाइम देखने को मिली है, ठीक है। फर्स्ट टाइम है वैकेंसी, यहाँ पे कुछ चेंजेस आई हैं, वो भी मैं आपको बताऊँगा। वो आप ही ट्रेडमैन की देख सकते हो, ये जो वैकेंसीज हैं ए बी यू इनका छोड़िए, जो आपको ऊपर दी गई है वो आप देख सकते हो। बाकी यहाँ पे लिखा है कि 100% डिसेबिलिटी, जिनकी 100% डिसेबिलिटी है candidate not eligible for fireman के लिए। अब इनका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहता है उसके बारे में आपके साथ बात करूँगा। MTS, Fireman और आपकी मजदूर जो ट्रेड्समैन की पोस्ट हैं, ठीक है, इनके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे टेंथ और ट्वेल्थ वाले हैं इसको ज़रूर देखें, क्योंकि आपके लिए एक, एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। बाकी आप एज यहाँ पे देख सकते हो, एज का जो यहाँ पे क्राइटेरिया रखा है यहाँ पे नहीं दिखेगा। हम्म, अब यहाँ पे आ जाइए, बात करते हैं थोड़ी बहुत पे की और क्वालिफिकेशन की। ट्रेड्समैन की देख सकते हो आप, 18,000 मैंने बता दी, सेवन्थ पे कमीशन के साथ टेंथ पास इसकी क्वालिफिकेशन है। एलडीसी है, क्लर्क की जो पोस्ट हैं उनके लिए ट्वेल्थ है। असिस्टेंट मटीरियल जो मैंने बता दी उनकी क्वालिफिकेशन। बाकी इनके लिए MTS और Fireman के लिए इनकी टेंथ टेंथ ही है, ठीक है। और टोटल जो वैकेंसीज हैं थ्री थर्टी हैं ट्रेड्समैन में, ठीक है। बाकी अगर टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें वो लगभग फोर हंड्रेड के करीब करीब वैकेंसीज हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इनका जो एज क्राइटेरिया वो नहीं हमें दिख रहा है, बाकी उस पर भी हम आपको लेके चलते हैं। यहाँ, यहाँ पे देखिए जनरल कैटेगरी का जो एज क्राइटेरिया है वो आपका एटलीस्ट जो अभी रिसेंटली ग्रेजुएट हुए हैं स्टूडेंट्स वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक आपकी एज होनी चाहिए, ठीक है। मटेरियल असिस्टेंट के लिए आप सुन लें, ग्रेजुएशन वाले जो भी हैं, मटेरियल असिस्टेंट के लिए आपकी ट्वेंटी सेवन भी एज चलेगी इसमें, ठीक है। ओबीसी के लिए ट्वेंटी एट ईयर्स तक का है और मटेरियल असिस्टेंट तक आपकी थर्टी है। एस सी एस टी के लिए थर्टी ईयर्स इनकी बाकी फॉर्म की है और मटेरियल असिस्टेंट में थर्टी टू तक है। बाकी ई डब्ल्यू एस बाकी आप देख ही सकते हो। <clears throat> बाकी यहाँ पे स्पोर्ट्स, वहाँ अब इस चीज़ पे आ जाइए। और Fireman के लिए आपका फिजिकल स्टैंडर्ड चेक किया जाएगा, ठीक है। हाइट होनी चाहिए शूज़ विदाउट शूज़ के 165 सेंटीमीटर पर्सन की हाइट होनी चाहिए। यहाँ पे सिर्फ मेल कैंडिडेट है। 2.5 centimetre height shall be allowed by the member scheduled tribes, ठीक है। <clears throat> शेड्यूल ट्राइब्स वाले के लिए इनको कंसेशन रखा है, ठीक है, इनका हाइट का। चेस्ट देख सकते हो आप कितनी है, 81.5 सेंटीमीटर एक्सपेंडेड करके 85। वेट मिनिमम <clears throat> मिनिमम वेट आपका 50 होना चाहिए। अगर 50 से बिलो है तो आप इस चीज़ के लिए फेल हो। अब मैं प्रोसीजर आपको बताता हूँ किस तरह से इस चीज़ का प्रोसीजर रहता है। <clears throat> अब पहले पूरा नोटिफिकेशन डिटेल डिस्कशन कर लेते हैं, उसके बाद ये वीडियो बोरिंग तो लग रही है आपको, बट आप इसको ज़रूर देखें। मटेरियल असिस्टेंट के लिए कोई भी फिजिकल रिक्वायरमेंट नहीं है। तो जे ओ ए के लिए, जे ओ ए के लिए भी आपको टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए thirty five, thirty five word per minute, typing speed in English computer और टाइपिंग स्पीड हिंदी में 30 होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद Fireman की बात करते हैं। और Fireman का पूरा प्रोसीजर जानेंगे यहाँ पे आपके यहाँ पे साथ, ठीक है। Candidates are required physical to fit form. हाँ, सबसे पहला आपका जो प्रोसीजर होगा Fireman में वो आपकी होगी रनिंग। रनिंग होगी 1.6 किलोमीटर होगी। वो कितने मिनट में आपको निकालनी है, ये निकालनी है आपको 6.30 सेकंड में, यानी कि जितना जेकेपी में टाइम लगता है ना कांस्टेबल में अब होगा, उतना टाइम आपको यहाँ पे लगेगा। जब रिसेंटली ये भर्ती हुई थी, मैं आपको बात करूँ 15 FAD की भर्ती देखने को मिली थी, यहाँ पे 200 के करीब पोस्ट थी। अगर किसी ने वो फॉर्म फिल किया था तो मुझे बताएं, क्योंकि मैंने भी वो फॉर्म फिल किया था। FAD की हुई थी, रनिंग हुई, उसके बाद रिटर्न हुआ, फिर क्या हुआ, स्टे लग गया, ठीक है। ये बाहर की बातें बाद में करेंगे। उस टाइम जो रनिंग का टाइम था वो 6 मिनट था, अब टाइम यहाँ पे बढ़ा दिया गया 6 मिनट 30 सेकेंड्स, ठीक है। 6 मिनट और 30 सेकेंड के अंदर आपको रनिंग पास करनी है। बाकी यहाँ पे डिच लैंडिंग और बोथ फीट मीटर वाइड डिच, ये क्लियरिंग करना पड़ेगा 2.75 मीटर का। उसके बाद <clears throat> आपको एक बंदा उठाना है, ठीक है, बंदा यानी कि एक पर्सन उठाना है दीजिएगा। पहले आप रनिंग क्लियर होगे, रनिंग के बाद आपकी 2.7 मीटर आपकी वो जो होगी वाइड डिचिंग में आपको करना पड़ेगा, बहुत फिट उठा के, I think ये कुछ जंप की बात कर रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद थर्ड स्टेज पे आपको एक बंदा दिया जाएगा, ठीक है, बंदा दिया जाएगा जिसका वेट होगा 63.5 केजी, ठीक है। और जो डिस्ट उसको उठाना है अपने, मजाक नहीं ये बात सच है, उसको उठा के अपने 183 मीटर्स रनिंग पास करनी है। बट रनिंग आप स्लोली मूव करोगे, आप 96 मिनट्स बहुत होते हैं, मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ आप ये 60 मिनट 50 सेकंड में कर लोगे अगर आपने प्रैक्टिस भी की होगी। घर पे आप वेट उठा के छत पे राउंड भी लगाओगे तो तब भी आपकी ये चीज़ की प्रैक्टिस हो सकती है। बाकी ये है पर पर्सन आपसे फिसलना नहीं चाहिए ऊपर से, अगर फिसल गया तो आपका ट्रायल फेल हो सकता है। <clears throat> बाकी है फोर्थ स्टेज पे आपका क्लाइंबिंग होगा, three metres vertical rope using hands and feet, ठीक है, क्लाइंबिंग पता है ना, हाँ। उसके बाद MTS में ऐसा कुछ नहीं है। <clears throat> अब बात आती है कि ट्रेडमैन की। देखिए ट्रेड्समैन में क्या होगा, ट्रेडमैन में सबसे पहले आपकी रनिंग होगी, ठीक है, ट्रेडमैन में सबसे पहले आपकी रनिंग होगी। अगर आप सिक्स मिनट थर्टी सेकेंड के अंदर अंदर आपकी रनिंग हो जाती है तो पूरा टाइम अकॉर्डिंग टू टाइम, ये नहीं है कि आप बंदे देख के वो सिलेक्ट करेंगे, नहीं, टाइम पूरे बंदे देखेंगे। तो आई थिंक ये वैकेंसी के हिसाब से किया है इन्होंने, उस टाइम वैकेंसी कम थी शायद इसलिए किया, इस बार थर्टी थ्री थर्टी पोस्ट हैं तभी किया है। अब जब ये रनिंग इनकी पास हो जाएगी, उसके बाद जिस पर्सन ने रनिंग पास कर ली फर्स्ट स्टेज पे, उसको सेकंड स्टेज पर क्या किया जाएगा, फिफ्टी के जी वेट दिया जाएगा उसको, यानी कि आप देख सकते हो कोई बैग होगा, ठीक है, जिसको अगर आउट लैंग्वेज में बात करूँ तो जिसको बोरी वगैरह जिसको बोलते हैं, उसमें या तो रेत डाली होगी या तो पत्थर वगैरह, पत्थर रेत डाली होगी, ठीक है, रेत रखो, रेत डाली होगी, पचास किलो का होगा वो टोटल, आप मेजर भी करेंगे आपके सामने वो दो सौ मीटर रनिंग आपको निकालनी है उसको उठा के सौ सेकंड के अंदर। मैं मानता हूँ कि आपकी ये रनिंग है जो अगर आपने प्रैक्टिस की होगी सिक्सटी टू सेवेंटी सेकंड में आप इसको पास कर सकते हो, क्योंकि ये चीज़ मैंने खुद की है। जिस टाइम ये मेरी हुई थी ना, आज से लगभग टू थाउजेंड एटीन की बात है, ठीक है, जिस टाइम ट्रेड्समैन की रिक्रूटमेंट हुई थी, इसमें क्या हुआ था, हाँ, रनिंग तो उस टाइम सिक्स मिनट थे, बट मेरी जो रनिंग थी फाइव टू सेकेंड में मेरी रनिंग क्लियर हो गई थी, बट मैंने प्रैक्टिस की थी इसलिए, विदाउट प्रैक्टिस नहीं होता। उसके बाद बाकी इसको उठाने वाली ज़्यादा डर था मुझे कि फिफ्टी के जी वेट उठा के कैसे रनिंग करनी है। पर जब ये स्टेज आई तो बहुत ही अच्छा था, उन्होंने वो ढीली ढीली ऐसे बोरी टाइप थी वो दी, उठाया और सबको लाइन में खड़ा किया, तो रनिंग करवाई और सौ सेकंड के अंदर सभी कैंडिडेट जितने भी थे उन्होंने निकाल दी थी। तो थर्टी का ग्रुप रनिंग में रखा था उन्होंने, नाइन कैंडिडेट्स उसमें से सिलेक्ट हुए रनिंग में, जिसमें मेरा जो पोजीशन थी वो फिफ्थ थी रनिंग में। तो उसके बाद फिफ्टी के जी का वेट दिया गया जिसको उठा के हमें रनिंग करनी थी, वो की हमने सिक्सटी सेकेंड में। उसके बाद हमारा रिटर्न हुआ, रिटर्न बहुत ही अच्छा गया था मेरा, बहुत ज़्यादा अच्छा गया था। रिटर्न की बात करते हैं, इसके बाद रिटर्न होगा आपका, ठीक है। अब रिटर्न चलिए, for female candidates time of physical endurance test for female candidates will be as deemed fit by the convening oath. ये इनके फीमेल के लिए आई थिंक ये नहीं है, ठीक है, पोस्ट है यहाँ तक मुझे लग रहा है, क्योंकि उनके बारे में कुछ नहीं है। देखिए उसके बाद क्या होगा, जैसे एंड्रॉइड टेस्ट, हम्म, उसके बाद बाकी स्पोर्ट्स वालों के लिए भी अलग से दिया, मैं ऐसे सिंपल वालों की बात कर रहा हूँ। फिर उसके बाद आपका रिटर्न होगा। रिटर्न में क्या होगा, देखिए आपको अब बात आती है कि हाँ रिटर्न होगा आपका ढाई घंटे का, और टाइम ज़्यादा है यहाँ पे, जिस टाइम मैंने दिया था वो दो घंटे का था, ठीक है। ये बात सही है, जनरल इंटेलिजेंसी आई थी पच्चीस की, न्यूमेरिकल आया था पच्चीस का, जनरल इंग्लिश पचास की आई थी, ये आया था पचास का। टोटल जो पेपर था वो डेढ़ सौ मार्क्स का था, यानी कि वन फिफ्टी मार्क्स का था। मटेरियल असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम होगा वो ग्रेजुएशन बेस पे होगा, और इनका ट्वेल्थ वाले का क्लर्क होगा, इनका टेंथ स्टैंडर्ड पे होगा, यानी कि MTS Fireman और ट्रेड्समैन का एग्ज़ाम होगा वो एक ईजी लेवल होगा, इतना टफ नहीं होगा। क्लास फोर्थ की प्रिपरेशन की है तो उसको आप ईजिली कर पाओगे। उसके बाद आपकी सिलेक्शन लिस्ट आएगी, फिर आपको सिलेक्ट होंगे आप, ठीक है, मेरिट बनेगा उसके बाद। अब बात आती है कि सर हम फॉर्म लगाएंगे, जी आप फॉर्म लगा लो, ऑफलाइन फॉर्म लग रहे हैं पोस्ट ऑफिस में, आपने स्पीड पोस्ट करना है इनको। पूरी नोटिफिकेशन मैं आपको अपने telegram चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, आप इसको देख लें, पूरे मैं डिटेल के साथ समझा रहा हूँ ये चीज़ें आपको। उसके बाद क्या होगा, आपको कॉल लेटर्स आएंगी, इसकी कॉल लेटर्स आएंगी। कॉल लेटर्स के बाद क्या होगा, आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, जिस डेट को आपको लोकेशन दे दी जाएगी। I think यहाँ पे अगर मैं बात करूँ date of physical and test categories will be intimated the call letters commanded 41 FD only those individual who application received through the ordinary post, register post, speed post and are found correct in all respect after security command FD। <clears throat> तो आप इस पे, इस एड्रेस पे आपने इसको पोस्ट करना है, एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट या ऑफलाइन। अगर प्रोसीजर इस चीज़ का पता है आपको, ठीक है, ऑफलाइन प्रोसीजर अगर इसका पता है फॉर्म फिल करने का, अगर गाइस नहीं पता है, कुछ स्टूडेंट को नहीं होता है, अगर थोड़ी सी गलती होगी ना आपकी तो आपको कॉल लेटर नहीं आएगी, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसीजर आपको इसी तरह से फिल करना है। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर नहीं पता तो मैं ट्राई करूँगा इस पर एक वीडियो बनाने की। बाकी आप इनवेलप लेने हैं अपने, ठीक है। बाकी मैं आपको ये चीज़ नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, अगर आपको इस चीज़ की ज़रूरत पड़ी है, बट आप नोटिफिकेशन पढ़ के आप इस चीज़ को क्लियर कर सकते हो। जैसे फॉर्म फिल करोगे उसके बाद आपको कॉल लेटर आएगी फिजिकल के लिए। फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, आपका फिजिकल होगा। जो जो स्टेजेस मैंने बताई कि ट्रेड्समैन में सिर्फ दो ही स्टेजेस हैं और उसमें Fireman आपकी चार स्टेजेस हैं। चार स्टेजेस के बाद जैसे आप क्या चार स्टेजेस क्लियर कर लेते हो, उसके बाद आपको उसी टाइम रिटर्न के लिए कॉल लेटर दे दी जाएंगी, जिसके महीने बीच का गैप होगा दो से तीन महीने शायद हो सकते हैं कि उसके बाद आपका रिटर्न होगा। आप रिटर्न की तैयारी करोगे, रिटर्न होगा उसके बाद, तो जैसे ही रिटर्न ख़त्म होगा इनका, हाँ रिटर्न की जैसे ही कॉल लेटर मिल जाएंगे आपको, ऑफलाइन होगा इनका ओ एम आर शीट पर। तो उसके बाद आ, उसके बाद आपका ये रिटर्न ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद आपकी सिलेक्शन लिस्ट आउट होगी। इस तरह से इनकी सिलेक्शन होती है, ठीक है गाइस।
बाकी आप देख लो, इस फॉर्म को अगर आप अप्लाई कर सकते हो तो कर लो। बाकी हमारा काम है कि हम हर एक चीज़ आप तक ज़रूर पहुँचाएँ। बाकी ये फॉर्म आप देख सकते हो यहाँ पे, बाकी रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर ये उस पर लिखा होगा, ठीक है। पोस्ट आपने किसके लिए अप्लाई करनी है वो लिखनी है आपने यहाँ पे, इस यहाँ इस फील्ड में नीचे ये जो गैप दिख रहा है वो फादर नेम वगैरह वगैरह, ये सारा डिस्कशन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है। तो बाकी आपने फालतू से कुछ भी फिल नहीं करना है, ठीक है, फालतू से कुछ भी फिल नहीं कीजिए तो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि वो कैंसिल कर देते हैं फॉर्म, भेज तो देंगे आपको बट रिजेक्ट करके, ठीक है। So okay guys, bye bye, take care. इस वीडियो में बस इतना ही रखूँगा। अगर आपकी इसके रिलेटेड कोई भी क्यूरी है वो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें।